दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाकर kisan sabha app को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस होगा। इसमें सिंपली आप अपना मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन करेंगे तो उसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा। तो इसमें आप देख सकते हो ज्वाइन kisan sabha, फार्मर भी इसमें Register कर सकता है, मंडी डीलर भी, ट्रांसपोर्टर भी, सर्विस प्रोवाइडर भी, मंडी बोर्ड मेंबर भी, कंज्यूमर भी, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन का भी यदि कोई मेंबर है वो भी इसमें Register कर सकता है। तो ये सारी फैसिलिटी सरकार के द्वारा इस ऐप में दी गई है। आज मैं आपको बताऊंगा यदि आप फार्मर हो या मंडी डीलर हो तो आपको कौन-कौन सी बेसिक डिटेल्स इसमें भरनी है। तो आप देख सकते हो यदि आप फार्मर हो तो आपको जो बेसिक डिटेल्स है, आपकी फार्मिंग टाइप क्या है, आप किस प्रकार की फार्मिंग करते हो। तो यहाँ पे आप तो इसमें आप देख सकते हो कि क्या-क्या ऑप्शन है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना ऑप्शन चूज कर सकते हो। जैसे एग्रो फार्मिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग हो गया, ठीक है, डेयरी मिल्क से जुड़ा यदि आपका व्यवसाय है तो आप उसको सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आपको सिंपली यहाँ अपना आधार नंबर डाल देना, आपका first name, last name, gender male हो या फीमेल हो, और डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के तौर पर वोटर आईडी, आधार कार्ड आपको यहाँ पे लगा देना, अपना एड्रेस डालना है और जो भी बेसिक डिटेल्स है आप इसमें डालकर Register कर सकते हो। अब बात करते हैं कि यदि आप मंडी डीलर तो आपसे कौन-कौन सी जानकारी मांगी जाएगी। आपको यहाँ अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट और मंडी का नेम, जिस भी मंडी में आप काम करते हो, जिस भी मंडी में, मेरा कहने का मतलब आप डीलर हो तो मंडी डीलर टाइप आप यहाँ से अपना ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। प्रोडक्ट क्या बेचते हो, मतलब क्या खरीदते हो, जो भी एक्स वाई जेड, तो यहाँ भी आपसे जो जानकारी मांगी जाएगी वो आप सिंपली भर सकते हो। अब बात करते हैं यदि आप ट्रांसपोर्टर हो तो आपको भी सेम ऐसी ही डिटेल भरनी है, वोटर आईडी कार्ड, अपना आधार कार्ड, अपना नेम, अपना एड्रेस। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि यदि आप एक सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आपको क्या-क्या डिटेल भरनी है। तो सेलेक्ट प्रोवाइडर यानी कि सर्विस प्रोवाइडर, आपको क्या सर्विस आप प्रोवाइड कराते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे agri instrument dealer, agricultural products, ठीक है, aqua chemical probiotics, aqua technical experts. आप जो भी सर्विस एक्स वाई जेड जो भी आप काम करते हैं अपनी कैटेगरी को अपने अकॉर्डिंग यहाँ से चूज करके लॉगिन कर सकते हैं। एज ए कंज्यूमर और ऐसी यदि आप मंडी बोर्ड मेंबर हो तो आप भी अपनी सारी बेसिक डिटेल्स सब में एक जैसी ही मांगी गई है, तो आप भर के आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों यदि कोई मंडी बोर्ड मेंबर का सदस्य है तो वो भी आसानी से अपनी बेसिक डिटेल्स डाल करके इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये था इस वीडियो में। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।